हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, union public service commission UPSC में वैकेंसी निकली हुई है। टू प्रोफाइल है, superintendent and statistical officer, right. ये दो प्रोफाइल हैं और इसमें जो है किसी भी स्टेट का कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकता है, because ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, राइट। सैलरी जो है आपकी मैक्सिमम जो होगी one lakh forty two thousand four hundred rupees per month plus allowances. और दोस्तों, इसमें कोई भी रिटर्न एग्जामिनेशन नहीं है, सिर्फ इंटरव्यू है। कोई भी graduate, चाहे वो technical non technical like graduate holder हो या बीटेक होल्डर हो या फिर एलएलबी हो, राइट, और post graduate candidate अप्लाई कर सकता है इसमें, राइट। और वीडियो के लास्ट में तीन और नोटिफिकेशन मिलेगा जो सेम education प्रोफाइल से मैच करता हो, education क्वालिफिकेशन से मैच करता हो, लाइक graduate होल्डर और post graduate होल्डर, उसके तीन नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे इसमें। आप उसमें भी अप्लाई कीजिएगा तो ओवरऑल आपको चार नोटिफिकेशन अभी मिल रहा है, एक ये यूपीएससी का और तीन और नोटिफिकेशन आपको वीडियो के लास्ट में मिलेगा, राइट। तो इसमें आप अप्लाई कीजिएगा। और इसमें जो है आपको जब आप इंटरव्यू के लिए जाइएगा तो आप ओरिजिनल ऑल डॉक्यूमेंट आपको कैरी करने होंगे, राइट। और ये परमानेंट जॉब है। तो चलिए हम देखते हैं इस नोटिफिकेशन में। उससे पहले अगर आप ई education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको एवरीडे मिलता रहे, राइट दोस्तों। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में क्विकली। ये देखिए यहाँ पे जो है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, तो इसमें Recruitment निकला हुआ है। फर्स्ट जो है वैकेंसी जो है वो है यहाँ पे आप देख सकते हैं superintendent प्रिंटिंग डिपार्टमेंट में, और इसमें जो है आपको जो है सैलरी सेवन्थ सीपीसी का है और ये बी ग्रेड का है जॉब, राइट। तो अच्छी खासी सैलरी मिलेगी, जैसा कि मैंने स्क्रीन पे बताया था one lakh forty two thousand four hundred rupees ये मैक्सिमम सैलरीज है, राइट। तो around sixty seven sixty nine exact salary आपको मिलेगी। एज तीस ईयर मैक्सिमम रखा गया है। education क्वालिफिकेशन जो है इसमें वो है degree from a recognise university, right. और इसमें जो है डिजायरेबल फर्स्ट जो है प्रेफरेंस दिया जाएगा, जो डिग्री जो लॉ से किया हुआ है graduate, फर्स्ट प्रेफरेंस उसको मिलेगा, सेकेंडरी मिलेगा जो graduate होल्डर है, राइट। उसके बाद इसमें एक्सपीरियंस भी दोस्तों मांगा है, इसमें एक ही वैकेंसीज है, राइट, superintendent के लिए, और statistical officer के लिए थर्टी फाइव वैकेंसीज हैं। तो इसमें एक्सपीरियंस में थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है of proof reading, particularly proof of bills act ordinance इन सब डिपार्टमेंट में, राइट। तो ये है। और उसके बाद जो है आपका हेड क्वार्टर दिल्ली है, दिल्ली में आपका वर्किंग होगा। नेक्स्ट प्रोफाइल जो है आपका थर्टी फाइव statistical officer की वैकेंसीज हैं, प्लानिंग एंड स्टैटिकल डिपार्टमेंट में, जिसमें कि फाइव एससी के लिए, एसटी के लिए टू, ओबीसी के लिए नाइन, इकोनॉमिक सेक्शन के लिए थ्री, जनरल के लिए सोलह, पी डब्ल्यू डिसेबल पर्सन के लिए दो वैकेंसीज हैं। तो ये हो गए Statistical Officer के number of vacancies. Maximum age तीस रखा गया। Education qualification post graduate degree in statistical and operational research, mathematics में हो आपका post graduate या अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स में हो, post graduate या इकोनॉमिक्स में हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या कॉमर्स में हो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें वन ईयर का ही एक्सपीरियंस मांगा है, राइट। उसके बाद आप देख सकते हैं इसमें जो है लास्ट डेट है सत्रह दिसंबर अप्लाई करने का, और अट्ठारह दिसंबर तक जो है आप ऑनलाइन का जो एक्नॉलेजमेंट निकले निकलेगा वो आप रख सकते हैं। ये देखिए U P S C online dot N I C dot in पे जाके आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, यहाँ लिंक दिया गया है, राइट। और यहाँ पे जो है सिर्फ इंटरव्यू होगा, हंड्रेड मार्क्स का इंटरव्यू होगा, जिसमें जनरल और इकोनॉमिक सेक्शन को पचास नंबर लाने होंगे, ओबीसी को पैंतालीस नंबर और S C S T P H physical disable person को चालीस मार्क्स लाना होगा। एग्जामिनेशन फ़ी ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है, आपको ऑनलाइन पे करना पड़ेगा, राइट। इसमें उसके बाद जो है S C S T P disable person जो फीमेल कैंडिडेट है उनको कोई भी एग्जामिनेशन फ़ी नहीं लगेगा, राइट। तो दोस्तों आप फॉर्म फिल कीजिए, क्योंकि इसमें जो है पच्चीस रुपया एग्जामिनेशन फ़ी, अगर आप एलिजिबल हो तो अच्छी खासी सैलरी है, बी ग्रेड का जॉब है, राइट दोस्तों। सो ऑल द बेस्ट. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ई education चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सामने जो स्क्रीन पे तीन नोटिफिकेशन आ रहा है इसमें भी अप्लाई कीजिए, right. So all the best, thank you for watching this video और don't forget to subscribe this channel. Thank you.